नमस्कार साथियों, excel की नई क्लास में आप सभी लोगों का फिर से एक बार स्वागत है। और आप सभी लोगों को पता है कि हम लोग MS excel बिल्कुल शुरू से सीख रहे हैं और आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग excel के फार्मूलाज टैब के बारे में सीखेंगे। formula tab जो है काफ़ी बड़ा है, जिसकी वजह से हम लोग इसको पार्ट में करके सीखने वाले हैं। ये फार्मूलाज टैब का पार्ट वन होगा। इसके बाद जितने भी पार्ट बनेंगे हम लोग बारी बारी से उनके बारे में सीखेंगे। इस वीडियो के अंदर मैंने आपको जो है excel के formula tab के बारे में बिल्कुल अच्छे तरीके से बताया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को आप लाइक ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करिएगा ताकि उनका भी फ़ायदा हो। और चैनल पर अगर पहली बार हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं की हो तो सब्सक्राइब करो यार, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि इस वीडियो के अंदर हम लोग जो है excel के formula tab के बारे में सीखेंगे। इससे भी पहले मैंने page layout, insert, home tab सभी के बारे में वीडियो बना दिया है। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनका लिंक मिलेगा, आप जो है पूरी प्लेलिस्ट को बारी बारी से देख सकते हैं। तो देखिए, फंक्शंस लाइब्रेरी में जितने भी बटन दिए गए हैं इन सभी बटन्स के अंदर जो है excel के फार्मूले होते हैं और अलग-अलग बटन में अलग-अलग फार्मूले हैं। जैसे अगर आपको लॉजिकल से कोई फार्मूला लॉजिकल टाइप का चाहिए तो आप लॉजिकल में जाओगे तो लॉजिकल फार्मूले दिखाई देंगे। अगर आप फाइनेंशियल से रिलेटेड फार्मूले चाहते हो तो फाइनेंशियल पे क्लिक करोगे तो फाइनेंशियल से रिलेटेड यहाँ पर फार्मूले मिलेंगे। इसी तरीके से अगर आपको टेक्स्ट या फिर डेट एंड टाइम वाले फार्मूले चाहिए या फिर जो है लुकअप रेफरेंस देना चाहते हो, ट्रिग्नोमेट्री मैथ के लिए कोई फार्मूला लगाना चाहते हो तो ये सारे बटन में जो है अलग-अलग तरह के फार्मूले मिलते हैं। और मैं आपको बता दूं कि एक-एक बटन में ढेर सारे आपको फार्मूले मिलेंगे। देखिए कुछ इतने सारे फार्मूले हैं, तो इतने सारे फार्मूलों को एक ही वीडियो में सीख पाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि जितने भी यहाँ पर बटन दिए गए हैं उनमें जितने भी फार्मूले दिए गए हैं उनमें से दो चार फार्मूले को मैं एग्जाम्पल में इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ। और आगे आने वाली वीडियो में हम लोग जो है पूरा कंप्लीट जितने भी हमको यहाँ पर यूज़ होते हैं फार्मूले उन सभी के बारे में मैं आपको सिखाऊंगा। तो यहाँ पर जो है सबसे पहले बात करते हैं इंसर्ट फंक्शन के बारे में। तो देखिए जो फार्मूले इसके अंदर आपको दिखाई दे रहे हैं, जो फार्मूले इसके अंदर दिखाई दे रहे हैं, जो फार्मूला इसके अंदर दिखाई दे रहा है, यानी कि इन जो बटन के अंदर जो फार्मूले दिखाई दे रहे हैं वो सारे आपको जो है इंसर्ट फंक्शन में ही मिल जाते हैं। जैसे कि मैं इस पर क्लिक करता हूं तो देखिए अभी फाइनेंशियल रिलेटेड यहाँ पर मैंने कैटेगरी सेलेक्ट किया है, तो जितने भी फाइनेंशियल रिलेटेड जो है फार्मूले होंगे वो सब यहाँ पर आएंगे। अगर मैं यहाँ पर आकर के यहाँ पर जो है डेट एंड टाइम पे क्लिक कर दूंगा तो डेट एंड टाइम यानी ये वाला जो है फार्मूला आ जाएगा। इसी तरीके से मैथ एंड ट्रिग्नोमेट्री वाला सेलेक्ट कर दूंगा तो ये वाले सभी फार्मूले आ जाएंगे। और इसी तरीके से जितने भी टेक्स्ट वगैरह लॉजिकल है, डेटाबेस, ये सारे फार्मूले अगर मैं जो है बारी बारी से सभी पर सेलेक्ट करूँगा तो इससे रिलेटेड सभी फार्मूले आ जाएंगे। बस आपको इतना समझना है कि ये जो फार्मूले अलग-अलग दिए गए हैं इन सभी का कॉम्बिनेशन आपको इसके अंदर मिल जाएगा, यानी इसी जगह से आप इन सभी फार्मूले को इस्तेमाल कर सकते हो।
जैसे मैं ऑल पे क्लिक कर दूंगा तो जितने भी excel में फार्मूले हैं वो सब आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। चलिए बात करते हैं कि इन फार्मूलों को यूज़ कैसे करना है। तो यूज़ करने के लिए यहाँ पर मैंने काफ़ी सारी सीट में जो है यहाँ पर डेटा तैयार किया है आप सभी को समझाने के लिए। तो इस सीट के अंदर मैं आपको जो है सबसे पहले इंसर्ट फंक्शन से ही इन सभी फार्मूलों को एक एक करके बता देता हूँ थोड़ा थोड़ा, फिर मैं इनके अंदर भी बताऊँगा। देखिए इसके अंदर भी आपको सम एवरेज वगैरह मिलता है। यही चीज़ अगर आप जो है ये जो मैंने डेटा तैयार किया है, ये जो मार्कशीट रिलेटेड डेटा है, यानी ये सब स्टूडेंट हैं और ये इतने इतने मार्क्स पाए हैं, और इनका अगर मैं टोटल यहाँ पर निकालना चाहूँ तो मैं इंसर्ट फंक्शन पे जा कर के यहाँ पर बस मैं ये फार्मूला टाइप कर दूंगा सम, क्योंकि मुझे जो है इसका टोटल निकालना है तो यहाँ पर जो है सम का फार्मूला काम करेगा। तो सम टाइप करने के बाद जैसे ही मैं गो पर क्लिक करूँगा तो देखोगे ऊपर की साइड में यहाँ पर सम फार्मूला आ गया है। अब मैं यहाँ पर ओके करूँगा। ओके करने के बाद देखिए इस तरीके से एक पॉपअप विंडो आएगी। यहाँ पर आपको जो है रेंज दे देना है इस तरीके से कि कितने का आप जो है यहाँ पर जो है सम करना चाहते हो। रेंज देने के बाद आपको अब कुछ नहीं करना है। देखिए यहाँ पर भी बता दिया गया है कि इसको जोड़ने के बाद 420 होगा। ऐसे अगर आप ओके पर क्लिक कर दोगे तो यहाँ पर भी आ जाएगा। इसी तरीके से अगर आप जो है इसको नीचे की साइड में स्लाइड कर दोगे तो सभी का सम आ जाएगा। यहाँ पर मैं बाहर क्लिक करके एक और फार्मूला आपको यहीं से लगा करके दिखा देता हूँ। जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और मुझे जो है इसका एवरेज निकालना है या फिर इसी का एवरेज, किसी का भी एवरेज निकालना है, तो मैं सेम यहाँ पर आकर के बस एवरेज फार्मूला टाइप करूँगा। एवरेज टाइप करने के बाद बस आपको गो पर क्लिक कर देना है, एवरेज फार्मूला ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर ओके करिए। जिसका भी आपको एवरेज निकालना है बस वो डेटा आपको इस तरीके से सेलेक्ट करके रेंज दे देनी है। इसके बाद ये देखिए यहाँ पर एवरेज भी बता दिया है और अगर आप ओके करोगे तो यहाँ पर भी एवरेज आ जाएगी। तो यहाँ पर हम लोग लिख देते हैं एवरेज। इसके बाद मैं यहाँ पर लिख देता हूँ मिनिमम, यानी इसके बाद छोटी छोटी वैल्यू और मैक्सिमम। इसके बाद करता हूँ काउंट। तो ये सारे फार्मूले मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए मिनिमम का मतलब इसमें से अगर हमको सबसे छोटी वैल्यू चाहिए तो हम मिनिमम का फार्मूला लगाते हैं। तो मिन फार्मूला को अप्लाई करने के लिए आप यहाँ से भी अप्लाई कर सकते हो या फिर यहाँ से भी अप्लाई कर सकते हो। मैं आपको बता दूं कि अब जो है हम इस सीरीज़ में आगे बढ़ते हैं। बस आपको इतना समझना है, इंसर्ट फंक्शन में अगर आप जो है बिना यहाँ पर जाए ही कोई भी फार्मूला इंसर्ट कराना चाहते हो तो सारे फार्मूले इंसर्ट फंक्शन में आपको मिल जाते हैं। बस आप यहाँ से सर्च करके उसको डायरेक्ट एक्सेस कर सकते हो। और जब आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो ऑटोमेटिक देखोगे यहाँ पर इक्वल बटन आ जाता है ऑटोमेटिक, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग जो है मिन फार्मूला लगा ही लेते हैं। मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ मिन और मैं यहाँ पर ओके करता हूँ तो मिन आ जाएगा। बस यहाँ पर मैं इसको सेलेक्ट करके ओके कर दूँगा तो मिन फार्मूला लग चुका है। इसको जो है रेंज दे देते हैं। हम इतने में से जो है सबसे छोटी वैल्यू पता करना चाहते हैं और ओके करेंगे तो देखोगे 176 यानी 176 जो है इतने में से सबसे छोटी वैल्यू है। अब मैं आपको जो है सम वाले में बता देता हूँ। तो सम का मतलब देखिए जोड़ना मैंने आपको बता दिया है, चाहे आप यहाँ से करिए, चाहे मैंने होम टैब में भी इनके बारे में यहाँ पर जो है बता दिया है सभी चीज़ें। अगर आपने जो है होम टैब का वीडियो देखा होगा तो आपको सारी चीज़ें पता होगी। तो यहाँ से सम हमने सीख लिया, एवरेज मैंने अभी आपको बता दिया है। काउंट नंबर की बात करते हैं तो देखिए काउंट नंबर में ये होता है कि नंबर को ही सिर्फ काउंट करता है, ये जो टेक्स्ट आपने लिखे हैं उसको काउंट नहीं करता है। फार्मूला अप्लाई करने के लिए यहाँ पर सेलेक्ट करिए, यहाँ पर काउंट नंबर पे क्लिक कर दीजिए। ये देखिए रेंज अपने आप ले लिया है। अगर आप इसमें से काउंट नंबर करना चाहते हो तो रहने दीजिए, वरना आप जहाँ पर भी जो है रेंज दोगे उसी का ही काउंट करेगा। तो देखिए मैं ये दो सेल का रेंज दे रहा हूँ, बस इसका और इसका। और मैं जैसे ही अब इंटर बटन दबाऊँगा तो देखिए इसने टेन ही यहाँ पर काउंट किया है, क्योंकि ये सिर्फ नंबर को काउंट करता है, नंबर सिर्फ टेन है, ये जो है टेक्स्ट को काउंट नहीं करता है। तो यहाँ से आपको काउंट वाला समझ में आ गया होगा। ये जो है मैक्सिमम निकालना था हमको, तो इसको जो है थोड़ा सा नीचे कर देते हैं इसमें, और इसमें हम जो है मैक्सिमम वैल्यू निकालेंगे। तो मैक्सिमम निकालने के लिए यहाँ पर आइए और मैक्स का फार्मूला लगा दीजिए। यहाँ पर मैक्स कितने में से आप मैक्सिमम वैल्यू चाहते हो, यानी इसमें से सबसे बड़ी अगर वैल्यू आपको पता करनी है तो आप मैक्स का फार्मूला लगाइए यहाँ से भी, तो यहाँ से लग जाएगा। इसके बाद रेंज दे दीजिए, इसके बाद यहाँ पर आकर के इंटर बटन दबा दीजिए, तो सबसे बड़ी वैल्यू जो है 420 यहाँ पर है, आप ये देख लीजिए। तो यहाँ से जो है हमने इन इस बटन के में जो बटन दिए गए थे सभी के बारे में सीख लिया है। फिलहाल आप बात करते हैं रिसेंटली यूज़ बटन के बारे में। तो इसमें आपको वो फार्मूले मिलेंगे जो आप ही अभी जो है आपने हाल ही में यूज़ किया है। अभी देखिए हमने मिन लगाया था, एवरेज लगाया था, सम लगाया था, इफ़ लगाया था, ये सारे फार्मूले जो है अभी हमने हाल ही में यूज़ किए थे, तो यही रिसेंटली यूज़ में फार्मूले आपको मिलेंगे। अब बात करते हैं फाइनेंशियल वाले में। तो फाइनेंशियल वाले में आपको ढेर सारे फार्मूले मिलेंगे। यहाँ से जो है आप I P M T, P P M T ये सारे फार्मूले लगा सकते हो। चलिए इसको समझाने के लिए मैं आपको एक छोटा सा डेटा तैयार करता हूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ। देखिए फाइनेंशियल में जो भी फार्मूले दिए गए हैं उसमें से मैं आपको कुछ ही फार्मूले यहाँ पर एग्जांपल में बता देता हूँ। बाकी के फार्मूले जो है हम लोग आगे आने वाली वीडियो में सीखेंगे। तो इसमें जो है I P M T, P P M T और पी एम टी जो तीन फार्मूले हैं उसको मैं इस वीडियो के अंदर आपको बता देता हूँ। तो देखिए ये फार्मूले तब काम करते हैं जब आप कोई बाइक, कोई टीवी या फिर कुछ भी गाड़ी वगैरह भी लोन पर लेते हो, तो आप ये पता करना चाहते हो कि जो लोन पे आपने बाइक ली है उसमें आपको जो ईएमआई हर महीने जमा करनी है वो कितनी जमा करनी है, तो उस समय पीएमटी फार्मूला काम करता है। अगर आप जो है उस ईएमआई में ये पता करना चाहते हो कि उसमें इंटरेस्ट कितना जा रहा है, यानी ब्याज कितना आप दे रहे हो, तो उस समय आईपीएमटी फार्मूला काम करता है। अगर आप जो है उसी जो ईएमआई आप दे रहे हो उसमें आप ये पता करना चाहते हो कि कितना आपका मूलधन जा रहा है, तो उस समय पीपीएमटी फार्मूला काम करता है। चलिए इसको कैसे अप्लाई करते हैं इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। तो जब सबसे पहले तो यहाँ पर हम लोग क्लिक कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने क्लिक कर लिया है। सबसे पहले हम ईएमआई निकालेंगे पीएमटी फार्मूले से, यानी कि ये जो हमने बाइक खरीदी है डेढ़ लाख रुपए की, इसमें जो है जिस भी जहाँ से भी हमने बाइक खरीदी है उस पर दस परसेंट उन्होंने हमको इंटरेस्ट इस पर लगाया है। पाँच साल का यहाँ पर पीरियड रखा है, यानी पाँच साल में हमको जो है इस लोन को चुकाना है। तो कैसे आप इसका ईएमआई पता करोगे कि हर महीने आपको कितने ईएमआई जमा करना होगा। इसके लिए जो है आप यहाँ पर क्लिक कर लीजिए। इसके बाद जो है फाइनेंशियल पे जाइए और यहाँ पर जो है आपको टाइप सर्च करना है पीएमटी। क्या साहब सर्च करना है पीएमटी। नीचे की साइड में आएंगे, देखिए यहाँ पर पीएमटी लिखा हुआ है, इस पर क्लिक कर दीजिए। फार्मूला ऑटोमेटिक अप्लाई हो जाता है। और आप देखिए यहाँ पर भी लिख सकते हो रेट, रेट का मतलब ये वाला आपको सेलेक्ट कर देना है। ये सेलेक्ट करने के बाद आपको जो है इसमें भाग देना है बारह से। बारह से भाग क्यों देना है? क्योंकि ये जो है एक साल का है और हमें एक महीने का ईएमआई निकालना है, यानी प्रत्येक महीने हम कितना ईएमआई जमा करेंगे, इसीलिए जो है हमको इस यहाँ पर जो है बारह से भाग देना है। अब जो है आपको नीचे क्लिक करना है नंबर ऑफ पीरियड में, यानी कितने समय के लिए है, तो यहाँ पर पाँच साल है। पाँच साल को जब आप सेलेक्ट करोगे ये वाले नंबर ऑफ पीरियड में, तो यहाँ पर आपको मल्टीप्लाई करना है, यानी गुणा करना है बारह का। बारह का गुणा क्यों करना है? क्योंकि ये पाँच साल का है तो हमें बारह से जब गुणा करोगे तभी तो महीना आएगा, यानी एक पहले महीने का हम निकाल रहे हैं तभी तो बारह से मल्टीप्लाई करोगे तो ये मंथ में कन्वर्ट हो जाएगा। देखिए यहाँ पर साठ मंथ आ गया है। इसके बाद जो है इस वाले में आपको क्लिक करना है। इसमें जो है आपको ये जो आपका अमाउंट है ये वाला सेलेक्ट कर लेना है। ये वाला सेलेक्ट करने के बाद जो है अब आपको कुछ नहीं करना है, बस ओके कर देना है। जब आप ओके करोगे तो देखिए यहाँ पर आपको का ईएमआई आ गया है, यानी हर महीने आपको इतना ईएमआई जमा करना होगा। अभी ये डॉलर में आपको दिखाई दे रहा है, तो इसको जो है रुपीज़ में कन्वर्ट करने के लिए आप इसको सेलेक्ट करिए, होम पे जाइए, यहाँ पर जो है ये कॉमा का जो बिंदी दिख रहा है आपको इसको क्लिक कर देना है, ये रुपीज़ में हो जाएगा। ये चीज़ें आप जो है बिना यहाँ पर जाए ही, देखिए यहाँ पर तो आपको ये फार्मूला मिल जाएगा फाइनेंशियल वाले में ही, I P M T, P P M T और पी एम टी तीनों मिल जाएगा। अगर आप जो है यहाँ पर क्लिक करके लिख करके भी अगर ये चीज़ें अप्लाई करोगे तो वो भी होगा। पहले मैं इसी को डिलीट करता हूँ और आपको यहाँ पर लिख करके अप्लाई करके दिखाता हूँ। बस आपको ये समझना है कि चाहे आप यहाँ पर टाइप करके करो चाहे यहाँ से करो, हमारा दोनों चीज़ सेम है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आते हैं, यहाँ पर आपको कीबोर्ड से टाइप करना है इक्वल, इक्वल बटन पहले दबा देना है और यहाँ पर आपको लिखना है पी एम टी। जैसे ही आप पी एम टी लिखोगे नीचे की साइड में फार्मूला आ जाएगा। आप इस पर डबल क्लिक करके इसको एक्टिव कर लीजिए या फिर टैब बटन जो होता है उसको भी क्लिक कर दोगे तो ये एक्टिव हो जाएगा। रेट में हमको जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट जो भी ब्याज है, ब्याज की दर है, वो हमको जो है यहाँ पर सेलेक्ट करनी है। इसके बाद जो है हम मैंने बताया इसको भाग देना है बारह से। क्यों भाग देना है? क्योंकि ये एक साल का है, हमको इसको एक महीने में कन्वर्ट करना है, इसकी वजह से बारह से भाग देना है। इसके बाद जो है कॉमा लगाना है। कॉमा लगाने के बाद अब जो है हमको नंबर ऑफ पीरियड में ये नंबर ऑफ पीरियड देना है, कितने साल के लिए हमने ये लोन लिया है, पाँच साल के लिए। इसमें जो है हमको मल्टीप्लाई यानी गुणा करना है बारह से। क्यों करना है? क्योंकि ये पाँच साल में है, इसको हमको महीने में कन्वर्ट करने के लिए बारह से गुणा करना है।
इसके बाद जो है आपको कॉमा लगाना है। कॉमा लगाने के बाद जो है अब आपको जो है लोन का अमाउंट सेलेक्ट कर लेना है। इतना ही काम आपको करना है, इसको आप ध्यान से देख लीजिए। इसके बाद जो है आपको इसको ब्रैकेट को बंद करना है और इंटर बटन दबा देना है। जब आप इंटर बटन दबाओगे तो देखोगे यहाँ पर ये जो है आपका ईएमआई निकल कर आ चुका है, यानी हर महीने आपको इतना इंस्टॉलमेंट जमा करना होगा। अभी ये जो है डॉलर में दिखाई दे रहा है, इसको रुपीज़ में कन्वर्ट करने के लिए मैंने आपको बता दिया है कि यहाँ पर आइए, इसको कन्वर्ट कर लीजिए। तो जितना पीछे आया था उतना इस बार भी आया है, तरीका बिल्कुल सेम है। अब बात करते हैं यहाँ पर आईपीएमटी, यानी ये जो हमारा प्रत्येक महीने की ईएमआई जमा हो रही है, इसमें अगर हमको ये पता करना है कि हर महीने हमारा इसमें ब्याज कितना जा रहा है तो उस समय आईपीएमटी फार्मूला काम करता है। तो यहाँ पर हम लोग जब दबाएंगे इक्वल बटन, या फिर आप जो है अप्लाई करना चाहो यहाँ से, तो यहाँ पर जो है फाइनेंशियल पर आकर के यहाँ पर जो है आईपीएमटी फार्मूला आप लगा सकते हो, जो मैंने आपको बताया था। लेकिन इससे आसान मुझे ये वाला लगता है। यहाँ पर आप इक्वल बटन दबा करके आईपीएमटी टाइप कर दीजिए। आईपीएमटी टाइप करने के बाद इसको जो है टैब बटन दबा के एक्टिव कर लीजिए। रेट में हमको दोबारा से यही देना है। फिर से जो है हमको 12 से भाग करना है, कॉमा लगाना है यहाँ पर। कॉमा लगाने के बाद ये देखिए पीरियड मांग रहा है। पीरियड का मतलब कि कौन से महीने का आपको यहाँ पर निकालना है इंटरेस्ट। तो हम यहाँ पर वन टाइप करेंगे क्योंकि हम पहले महीने का देखना चाहते हैं। अगर आप दूसरे महीने का देखना चाहते हो तो दूसरा महीना टाइप कर सकते हो। तो वन टाइप करने के बाद जो है यहाँ पर फिर से कॉमा लगाएंगे। अब जो है नंबर ऑफ पीरियड में ये सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। इसमें थोड़ा सा चेंज हुआ है। चेंज क्या है कि यहाँ पर जो है एक मंथ आपने डाल दिया है, बस यही चेंज हुआ है। फार्मूला ऊपर वाला भी नीचे है। यहाँ पर आपको क्या करना है, मल्टीप्लाई का सिंबल देना है, यानी गुणा का, और बारह से गुणा कर देना है। इसके बाद जो है फिर से आपको जो है कॉमा लगाना है। कॉमा लगाने के बाद जो है ये लोन जो अमाउंट ऊपर की साइड में लिखा है, फिर यही क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना है। अब आपको जो है ब्रैकेट को बंद करना है। इतना ही फार्मूला आपको अप्लाई करना है। इसके बाद इंटर बटन दबाओगे तो देखिए ये जो हमारा ईएमआई प्रत्येक महीने का जमा हो रहा है उसमें जो है इतना हमारा सिर्फ और सिर्फ ब्याज जा रहा है। इसको जो है हम रुपीज़ में यहाँ से कन्वर्ट कर लेते हैं, यानी बारह सौ पचास रुपया हमारा सिर्फ जो है ब्याज जा रहा है। और अब जो है हम इस ईएमआई में कितना हमारा मूलधन जा रहा है, यानी मूलधन हम कितना जमा कर रहे हैं, वो अगर पता करना है तो हमको P M P P M T formula लगाना होता है। यहाँ पर इक्वल बटन दबाइए, पी पी एम टी टाइप करिए। इसके बाद जो है टैब बटन दबा के इसको एक्टिव कर लीजिए। फिर से हमको जो है यही लेना है, रेट ऑफ इंटरेस्ट, भाग देना है बारह से, कॉमा लगाना है ना, पीरियड में आपको वन सेलेक्ट कर लेना है क्योंकि हमने पहले ही महीने का हम यहाँ पर जो है देखना चाहते हैं। कॉमा लगाइए यहाँ पर, फिर से नंबर ऑफ पीरियड में इसको दीजिए, यहाँ से जो है गुना का सिंबल लगा करके बारह से जो है इसको गुना कर दीजिए। इसके बाद कॉमा लगा करके ये जो है लोन अमाउंट सेलेक्ट कर लीजिए, ब्रैकेट को बंद करिए, इसके बाद इंटर दबा दीजिए। तो आप देखोगे यहाँ पर जो है हमारा प्रिंसिपल अमाउंट यानी मूलधन भी निकल के आ चुका है। यानी कि अब देखिए इतना जो हमारा ईएमआई जमा हो रहा था इसमें जो है बारह सौ पचास रुपये हमारा ब्याज जा रहा है और उन्नीस सौ सैंतीस रुपये हम लोग मूलधन जमा कर रहे हैं। अगर ये इन दोनों को जोड़ने के बाद इतना मिल जाता है तो आंसर सही होगा। तो यहाँ पर हम लोग जो है लिखेंगे टोटल। टोटल टाइप करने के बाद यहाँ पर आइए और यहाँ पर इक्वल बटन दबाइए, इस सेल को सेलेक्ट कीजिए, फिर से प्लस बटन दबाइए, यहाँ पर आइए, दोनों को हम लोग जोड़ेंगे, इंटर बटन दबा लीजिए। तो देखिए यहाँ पर जो हमारा ईएमआई हर महीने का जमा हो रहा है वो यहाँ पर भी नीचे की साइड में आ गया है, यानी आंसर बिल्कुल सही है, क्योंकि ईएमआई में हमारा इंटरेस्ट यानी ब्याज इतना जा रहा है, मूलधन इतना जा रहा है, दोनों को जोड़ने के बाद अगर ईएमआई प्राप्त हो जाता है तो हमारा आंसर बिल्कुल सही है। तो इस तरीके से यहाँ पर जो है फाइनेंशियल भी हमने समझ लिया है। वैसे तो बहुत सारे फार्मूले इसके अंदर हैं जो कि हम आगे आने वाली वीडियो में सीखेंगे। तो यहाँ पर लॉजिकल फार्मूले को समझने के लिए मैंने यहाँ पर मार्कशीट का डेटा ले लिया है। यहाँ पर हम लोग जो है लॉजिकल फार्मूला अप्लाई करेंगे। सबसे पहले इसमें इफ़ को मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर इफ़ को इस्तेमाल करने के लिए जहाँ पर भी आप इफ़ लगाना चाहते हो बस उस सेल को क्लिक करिए और यहाँ पर आपको टाइप करना है इक्वल, इसके बाद इफ़ टाइप करना है, डबल क्लिक करके इस फार्मूले को एक्टिव कर लेना है। लॉजिकल टेस्ट में आपको वो वैल्यू देनी है, ये वाली, जैसे मैं इसको दे देता हूँ। और यहाँ पर आपको जो है ग्रेटर देन का सिंबल लगाना है, यानी कि ये वैल्यू जो है बड़ी हो 300 से। अगर ये वैल्यू जो है 300 से बड़ी आए तो कॉमा लगाएंगे, डबल कोड में ये बंदा पास हो जाए, डबल कोड बंद करेंगे, फिर जो है कॉमा लगाएंगे, नहीं तो फिर से डबल कोड फेल हो जाए। अगर ये वैल्यू जो है तीन सौ से छोटी होगी तो फेल हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर मैंने डबल कोड बंद किया, ब्रैकेट भी बंद कर दिया। फिर से फार्मूले को आप समझ लीजिए कि इफ़ लगाएंगे, ये वाली वैल्यू देंगे कि ये वाली वैल्यू अगर बड़ी हो, 300 से बड़ी, इसमें जो वैल्यू आ रही है वो 300 से बड़ी हो तो पास हो, नहीं तो कॉमा लगा करके फेल डबल कोड में आपको लिख देना है पास फेल। इसके बाद जो है इंटर बटन दबा देना है। तो देखिए ये वाली वैल्यू जो थी वो बड़ी थी 300 से, इसलिए पास है ये बंदा। अगर मैं नीचे की साइड में लेकर आता हूँ तो देखिए जो भी 300 से नीचे के होंगे वो फेल होंगे। जैसे देखिए दो सौ छियानवे है, ये भी फेल है, और एक सौ छिहत्तर है, ये भी फेल है। अगर आप जो है इसमें से किसी और का भी डेटा कम कर देते हो 200 से नीचे का, जैसे मैं 235 यहाँ पर कर देता हूँ, बाहर क्लिक करने के बाद देखिए ये भी फेल दिखा रहा है। तो इस तरीके से आप जो है इफ़ फार्मूले का इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ पर और भी काफ़ी सारे फार्मूले हैं, जैसे ट्रू और फॉल्स। देखिए फॉल्स के लिए हम लोग ज़ीरो इस्तेमाल करते हैं, ट्रू के लिए वन इस्तेमाल करते हैं। मैं यहाँ पर जो है इस्तेमाल करके आपको दिखाता हूँ। मैं यहाँ पर आता हूँ और इक्वल बटन दबाता हूँ, फिर से जो है हम लोग इफ़ फार्मूला लगाएंगे और यहाँ पर लॉजिकल टेस्ट में फिर से यही देंगे। यहाँ पर जो है इस ग्रेटर देन फिर से लगाएंगे और यहाँ पर जो है मैं फिर से वैल्यू दे देता हूँ 300, यानी ये वैल्यू जो है 300 से ऊपर आए तो कॉमा लगा देंगे। अब देखिए वैल्यू ऑफ ट्रू, ट्रू में क्या हमको, मैंने आपको बताया था कि एक देना है, ट्रू में आपको एक लगाना है। ट्रू आए तो एक आए, मतलब ये वैल्यू तीन से बड़ी हो तो एक आए, वरना कॉमा लगाएंगे ज़ीरो, कॉमा लगाएंगे ज़ीरो, बस इतना ही आपको टाइप कर देना है। इसके बाद ब्रैकेट बंद कर देना है।
इंटर दबा देना है। तो देखिए ये वैल्यू जो है 300 के ऊपर थी, इसलिए जो है एक आया है। अगर आप नीचे आओगे तो यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो भी आ जाएगा जो 300 से नीचे थी। तो जो है ट्रू फॉल्स के लिए आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हो। इसके अंदर और भी फार्मूले हैं जो कि हम लोग आगे आने वाली वीडियो में सीखेंगे। अब बात करते हैं टेक्स्ट के अंदर जो फार्मूले दिए गए हैं उनके बारे में। तो टेक्स्ट के अंदर काफ़ी सारे फार्मूले हैं जिसके अंदर से मैंने कुछ फार्मूले यहाँ पर लिख करके रखे हैं जिनके बारे में मैं आपको बता देता हूँ, और जितने फार्मूले छूटेंगे उनको हम आगे आने वाली वीडियो में सीखेंगे। यहाँ पर जो सबसे पहला फार्मूला हम लोग इस्तेमाल करेंगे वो है अपर। अपर फार्मूले का इस्तेमाल करके आप जो है किसी भी स्मॉलेस्ट टेक्स्ट को अपर टेक्स्ट में कन्वर्ट कर सकते हो। जैसे कि अपर फार्मूला सबसे पहले इस्तेमाल करते हैं, यहाँ पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर मैं जाता हूँ टेक्स्ट में, यहाँ पर देख सकते हो अपर दिया है, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पर आपको टेक्स्ट में वो टेक्स्ट देना है जिसको आप अपर केस में कन्वर्ट करना चाहते हो। इसको हम दे देते हैं पहले वाले को और इसको ओके कर देते हैं। तो देखिए ये जो हमने राम लिखा था इसमें ए एम स्मॉल था, लेकिन इसमें सभी के सभी लेटर जो है कैपिटल में आ गए हैं। अगर आप इसमें राम में ए आर भी जो है स्मॉल रहता तो भी ये कैपिटल में कर लेता। इसी तरीके से बात करते हैं लोअर की। तो लोअर में आप जो है जो भी आपने कैपिटल लेटर लिखे हैं उनको लोअर केस में कन्वर्ट कर सकते हो। जैसे कि हम लोग इस पर क्लिक करते हैं, आप चलते हैं टेक्स्ट में और यहाँ पर जो है लोअर सेलेक्ट कर लेते हैं। लोअर में अब आपको वो टेक्स्ट देना है जिसको आप लोअर में कन्वर्ट करना चाहते हो। मैं इसको जो है यहाँ पर जो है दे देता हूँ। अभी आप देखोगे यहाँ पर दिखा भी रहा है कि राम इस तरीके से लिखा है और लोअर में आ जाएगा। तो यहाँ पर मैं ओके कर दूँगा। तो देखिए ये राम हमने कैपिटल में था, इसको लोअर में कन्वर्ट कर दिया है। अब बात करते हैं मिड के बारे में। तो मिड का इस्तेमाल करके आप जो है किसी भी शब्द के बीच के लेटर को यहाँ पर ला सकते हैं। जब आप इस पर क्लिक करोगे मिड का फार्मूला यहाँ पर आपको ढूंढना है। देखिए ये है, इस पर क्लिक करिए। मिड में से सबसे पहले तो आप टेक्स्ट को सेलेक्ट कर लिए किसका आपको मिड निकालना है। तो मैं यहाँ पर मोहन का मिड निकालना चाहता हूँ। कहाँ से स्टार्ट होना चाहिए, मैं यहाँ से स्टार्ट करता हूँ ओ से। तो यहाँ पर जो है हम लोग टू नंबर टाइप कर देंगे ओ के लिए, क्योंकि दो नंबर पे ही ओ है, पहला है एम फिर दूसरा है ओ। और कितने तक चाहिए, मैं यहाँ पर जो है दो ही तक चाहता हूँ। दो नंबर से स्टार्ट हो, दो दो बीच के दो लेटर हमको मिल जाएं। तो देखिए ओ एच यहाँ पर दिखा रहा है कि ओ एच यहाँ पर आपको मिलेगा बीच वाला। तो हम जो है इसको ओके कर देंगे। तो देखोगे मोहन में से ओ एच बीच में से हमको मिल चुका है। अब बात करते हैं लेफ़्ट फार्मूले की। तो लेफ़्ट फार्मूला का इस्तेमाल करके आप जो है किसी भी टेक्स्ट के लेफ़्ट लेटर को इंसर्ट करा सकते हो। यहाँ पर चलिए, यहाँ पर आपको जो है लेफ़्ट सर्च करना है, मतलब क्लिक करना है फार्मूले पर, टेक्स्ट को सेलेक्ट कर लेना है। देखिए हम जो है इस बार हरीश को सेलेक्ट कर लेते हैं। हरीश को हमने सेलेक्ट कर लिया है। लेफ़्ट साइड से कितने नंबर तक टेक्स्ट को आप चाहते हो, तो मैं चाहता हूँ लेफ़्ट साइड से तीन नंबर तक हमको मिल जाए, तीन अक्षर यहाँ से आ जाएँ, तीन लेटर। तो हमने जो है तीन टाइप कर दिया है। देखिए अब जो है मैं ओके करता हूँ तो देखिए लेफ़्ट साइड से एच ए आर यहाँ पर आ चुका है। ठीक इसी तरीके से राइट फार्मूला भी काम करता है राइट साइड से लेटर को लाने में। देखते थे यहाँ पर आइए, यहाँ पर जो है राइट बटन क्लिक करिए, मतलब राइट वाले फार्मूले पर।
टेक्स्ट को हमको यही देना है, कितने नंबर तक हमको चाहिए, नीचे वाले में आना है, तीन हम टाइप कर देते हैं और इसके बाद ओके कर दीजिए। तो सेम वही काम करता है, बस आप दोनों तरीके मैंने आपको बता दिए हैं। अब बात करते हैं टेक्स्ट फार्मूले की। तो टेक्स्ट फार्मूला बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है और इसको आप कई तरह से इस्तेमाल कर सकते हो। टेक्स्ट फार्मूले को इस्तेमाल करने के लिए मैंने यहाँ पर एक जो है डे, मंथ और ईयर का एक इस तरीके से चार्ट बनाया है। मैं आपको इसी के अंदर ये चीज़ें समझाने वाला हूँ। जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए मैं यहाँ पर आज की डेट डाल लेता हूँ। आज की डेट है ट्वेंटी सिक्स यानी छब्बीस ग्यारह दो हज़ार बाईस। ये डेट मैंने डाल ली है, बाहर क्लिक कर लेते हैं। अब देखिए अगर आपको जो है टेक्स्ट फार्मूला अप्लाई करना है तो कैसे आप करोगे। ये टेक्स्ट फार्मूला हम यहाँ पर भी अप्लाई कर सकते हैं। मैं यहाँ पर अप्लाई करके आपको दिखाता हूँ, बस आप समझिए। यहाँ पर हम लोग चलेंगे, यहाँ पर हम लोग आएंगे टेक्स्ट पे। टेक्स्ट पे आने के बाद देखिए ये इस तरीके से ऑप्शन आ जाएगा। वैल्यू में हमको ये वैल्यू देनी है और यहाँ पर फॉर्मेट टेक्स्ट में आकर के हमको जो है अगर हमको डे चाहिए यानी ये वाला तो डी डी टाइप करना होगा। क्या? डी डी, बस डी डी टाइप कर दोगे। डी डी टाइप करने के बाद आपको ओके करना है। तो देखिए आज का डेट जो था वो आ चुका है यहाँ पर, इसमें से इसने डेट को ले लिया है। इसी तरीके से अगर आप जो है मंथ निकालना चाहते हो तो आप यहाँ पर आइए, यहाँ से आप जो है टेक्स्ट फार्मूला सर्च कर लीजिए या फिर यहाँ पर इस तरीके से क्लिक कर लीजिए। यहाँ पर वैल्यू में आप इसे दीजिए। यहाँ पर आने के बाद आप, आपको क्या करना है, एम एम टाइप करना है। एम एम मतलब मंथ हम लोग निकाल रहे हैं और इसके बाद ओके कर दीजिए। तो देखिए मंथ भी आ गया है। अगर आपको ईयर निकालना है तो यहाँ पर आइए, फिर से जो है इस पर क्लिक करिए और यहाँ पर जो है टेक्स्ट को अप्लाई कर लीजिए। टेक्स्ट को अप्लाई करने के बाद यहाँ पर वैल्यू में हम यही देंगे। यहाँ पर जो है अब ईयर के लिए वाई वाई टाइप करेंगे। वाई वाई हमने टाइप कर दिया है और ओके करेंगे तो ईयर यहाँ पर देखिए निकल करके आ चुका है। देखिए ये जो चीज़ें हमने निकाली है इसको आप टेक्स्ट फार्मूला लिख करके भी निकाल सकते हो। जैसे मैं इसको सबको हटा देता हूँ एक बार में। यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर इक्वल टाइप करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे टेक्स्ट। टेक्स्ट फार्मूला हम जैसे ही टेक्स्ट लिखेंगे ये आ जाएगा। इस पर डबल क्लिक करके इसको इनेबल कर लेंगे। वैल्यू में हम लोग ये वैल्यू देंगे। इसके बाद जो है हम लोग कॉमा लगाएंगे। इसके बाद आपको फॉर्मेट टेक्स्ट में आपको जो है डी डी टाइप करना है, लेकिन यहाँ पर आप जब लिख करके फार्मूला अप्लाई करोगे तो यहाँ पर आपको कोट्स में डी डी टाइप करना है, डी डी कोट्स में टाइप करना है, ठीक है। डबल कोट्स यानी डबल कॉलन लगा दीजिए ऊपर वाला। इसके बाद ये डी डी टाइप करने के बाद इंटर बटन दबाओगे तो देखिए छब्बीस तारीख इस तरीके से भी आ गया है। यहाँ पर एक और कमाल की बात है कि अगर आप जो है छब्बीस तारीख नहीं दिखाना चाहते हो बल्कि आज का दिन दिखाना चाहते हो तो यहाँ पर एक आपको ट्रिक अपनानी है। बस यहाँ पर डबल डी की जगह ट्रिपल डी कर देना है। क्या? ट्रिपल डी, तीन बार डी टाइप कर देना है। इसके बाद इंटर टाइप करोगे तो देखिए आज का दिन आ गया है। और अगर आप जो है इसको दिन को पूरा लिखना चाहते हो, जैसे सैटरडे पूरा लिखा हुआ है, तो फिर से आप इस पर डबल कीजिए और इसको चार बार डी कर दीजिए। क्या? चार बार डी कर दीजिए और इंटर कर दीजिए। देखिए सैटरडे पूरा लिखा हुआ आ गया है। यही काम आप मंथ के साथ भी कर सकते हो। यहाँ पर इक्वल बटन दबाइए, टेक्स्ट फार्मूला अप्लाई कीजिए, ये जो है इसको डबल क्लिक करके ओके कर लीजिए, वैल्यू में इसको दे दीजिए।
कॉमा लगाइए, डबल कोड लगाइए। इसके बाद आपको जो है एम एम टाइप करना है, डबल कोड बंद करना है, ब्रैकेट बंद करना है, इंटर बटन दबाना है। तो देखिए महीना यहाँ से इसने उठा लिया है। लेकिन अगर आप इस महीने का मतलब देखना चाहते हो कौन सा महीना चल रहा है, ग्यारहवां महीना तो टेक्स्ट मतलब नंबर में चल रहा है, लेकिन अगर आप इसको टेक्स्ट में देखना चाहते हो तो यहाँ पर जो है आपको एक बार और एम टाइप कर देना है और बाहर क्लिक करने के बाद इंटर दबा देना है। तो देखिए नवंबर चल रहा है और इसने शॉर्ट में नवंबर लिख दिया है। अगर आप इसको फुल में नवंबर लिखना चाहते हो तो फिर से यहाँ पर आकर के फोर बार एम कर दीजिए और ये इसके बाद इंटर करिए तो नवंबर पूरा आ चुका है। यही काम आप ईयर के साथ भी कर सकते हो। यहाँ पर हम लोग इक्वल बटन दबाएंगे, टेक्स्ट टाइप करेंगे। टेक्स्ट टाइप करने के बाद जो है इस फार्मूले को एक्टिव कर लेंगे, वैल्यू में हम लोग यही देंगे। इसके बाद जो है कॉमा लगाएंगे, डबल कोट में हम लोग लिख देंगे वाई वाई। जैसे हमने लिख दिया डबल कोट बंद करेंगे, ब्रैकेट बंद करेंगे, इंटर बटन दबाएंगे तो देखिए यहाँ पर सिर्फ बाईस आया है क्योंकि हमने जो है सिर्फ वाई वाई टाइप किया था। अगर आप जो है इसको ट्रिपल कर देते हो, ट्रिपल करने के बाद जो है अब आप इसको इंटर करोगे तो देखिए दो हज़ार बाईस पूरा हुआ लिखा हुआ आ रहा है। अगर आप इसको फोर बार करके देख लेते हो, जैसे मैं फोर बार कर देता हूँ, इंटर बटन दबाता हूँ तो देखिए फिर भी दो हज़ार बाईस ही आ रहा है। ये इस तरीके से नहीं आएगा, चाहे इसको आप पाँच बार ही क्यों ना कर लो, दो हज़ार बाईस ही बस लिखा हुआ रहेगा। देखिए इस तरीके से, ठीक है। तो ईयर में आप जो है इस तरीके से टेक्स्ट में नहीं कन्वर्ट कर सकते हो, बाकी सभी में जो है कर सकते हो। ईयर में नहीं होगा, दो हज़ार बाईस काफ़ी बड़ा हो जाएगा जो कि excel में सपोर्ट नहीं करता है। तो इस तरीके से जो है आप टेक्स्ट फार्मूले का इस्तेमाल कर सकते हो। टेक्स्ट फार्मूले को समझाने के लिए मैंने बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर आपको बता दी है। अब बात करते हैं डेट एंड टाइम में ये जो फार्मूले दिए गए हैं इनमें से कुछ फार्मूले के बारे में। तो देखिए डेट एंड टाइम में डेट का फार्मूला है, डे का फार्मूला है और यहाँ पर जो है मंथ का, ईयर का और टाइम का फार्मूला के साथ साथ और भी कई सारे फार्मूले दिए गए हैं। तो यहाँ पर मैंने कुछ फार्मूले इसके अंदर से टाइप कर लिए हैं जिनको मैं बता देता हूँ आप सभी को, और जो फार्मूले छूटेंगे उनको मैंने आप सभी को बार बार बता रहा हूँ कि हम लोग आगे आने वाली वीडियो में सीखेंगे, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, इसीलिए मैं थोड़े थोड़े फार्मूले सभी में से ले रहा हूँ। तो यहाँ पर जो है डे निकालने के लिए हम लोग डे फार्मूला का इस्तेमाल करते हैं। यहाँ से हम इक्वल बटन दबाएंगे, डे भी टाइप कर दोगे तो डे फार्मूला एक्टिव हो जाएगा इस तरीके से। सीरियल नंबर में आप ये जो है डेट डाल दीजिए यहाँ पर, मतलब डेट दे दीजिए यहाँ पर, और इसको जो है ब्रैकेट बंद करके इंटर दबाओगे तो आज की डेट यहाँ पर निकल जाएगी। वही चीज़ अगर आप जो है यहाँ से निकालना चाहते हो तो बस सेल सेलेक्ट करिए, यहाँ पर आकर के डे फार्मूला जो है यहाँ से चूज़ कर लीजिए, डे फार्मूला चूज़ कर लीजिए। सीरियल नंबर में आपको यही देना है, इसके बाद ओके कर देना है। तो देखिए यहाँ से भी ये चीज़ आ गई है। बात करते हैं मंथ में, तो मंथ में भी सेम काम होगा। मंथ का या तो आप फार्मूला टाइप कर दीजिए, डबल क्लिक करके एनेबल कर लीजिए, सीरियल नंबर में ये टाइप करिए, इसके बाद जो है ब्रैकेट बंद करके इंटर बटन दबा दीजिए। देखिए मंथ आ गया है। अगर आप ये यहाँ से करना चाहते हो तो यहाँ पर आइए, यहाँ पर जो है मंथ सेलेक्ट करिए, यहाँ से जो है ये सीरियल नंबर टाइप मतलब रेंज दे दीजिए, ओके करिए। देखिए यहाँ पर आ गया है। सेम यही काम जो है ईयर में भी होगा, Y E A R type करेंगे, इनेबल कर लेंगे टैब बटन दबा करके, यहाँ से जो है सीरियल नंबर देंगे, ब्रैकेट बंद करेंगे, इंटर बटन दबाएंगे तो देखिए ईयर भी यहाँ पर निकल कर आ चुका है। अगर आप ये काम यहीं से करना चाहते हो तो बस आपको यहाँ पर जो है ईयर पे क्लिक करना है, रेंज देनी है यहाँ पर, ओके करना है, ये काम यहाँ से भी हो जाएगा। अब बात करते हैं टाइम फार्मूले के बारे में। तो यहाँ पर मैं कोई नॉर्मली कोई यहाँ पर जो है डिजिट टाइप कर देता हूँ। इसको मैं जो है आपको टाइम में कन्वर्ट करके दिखाने वाला हूँ। मैंने यहाँ पर डाल दिया है दस, तेईस और बारह। इसको अगर मैं टाइम में कन्वर्ट करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर टाइम फार्मूला लगाऊंगा, T I M E time formula. यहाँ पर जो है इसको डबल क्लिक करके इनेबल कर लेंगे। आवर यहाँ पर पूछ रहा है, आवर में इसमें से आप जो भी घंटे के रूप में दिखाना चाहते हो जिस भी डिजिट को उसको सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे मैं दस को घंटे में दिखाना चाहता हूँ, इसके बाद लगाऊंगा कॉमा। मिनट को आप जो है किसको दिखाना चाहते हो, मैं तेईस मिनट दिखाना चाहता हूँ, फिर कॉमा लगा करके सेकेंड ये सेलेक्ट कर लूँगा। इसके बाद जो है ब्रैकेट बंद करके इंटर दबाऊंगा तो देखिए दस बज के तेईस ए एम यहाँ पर दिखा दिया है। अगर आप जो है टाइम का फार्मूला यहाँ से लगाना चाहते हो तो इसके लिए सबसे पहले इसे डिलीट करते हैं, यहाँ पर चलते हैं, यहाँ पर हम लोग जो है टाइम फार्मूले पे क्लिक करेंगे। ये कुछ इस तरीके से आ गया है। देखिए आवर वाले में क्लिक करेंगे, यहाँ से जो भी आवर लगाना मतलब आवर देना चाहते हो घंटे में उसको सेलेक्ट करिए। इस बार हम जो है तेईस घंटे सेलेक्ट कर लेते हैं। मिनट में हम लोग जो है बारह मिनट और सेकंड में जो है दस सेकंड, ये बस हम जो है ओके कर देंगे। इसके बाद देखोगे ग्यारह बज के बारह मिनट पी एम यहाँ पर ये दिखा रहा है, क्योंकि हमने तेईस घंटे लिए हैं तो ये पी एम में चला जाएगा। इस तरीके से जो है आप टाइम फार्मूले का इस्तेमाल कर सकते हो। अब बात करते हैं डेट फार्मूले की। तो अगर आपके पास कोई भी डिजिट इस तरीके से उसको अब अगर आप डेट में कन्वर्ट करना चाहते हो तो कर सकते हो, ऐसे डेट में कन्वर्ट हो जाएगा। देखिए हमने लिखा है दस, इसके बाद लिखा है दो हज़ार बाईस, इसके बाद लिखा है बारह। इसको हम डेट में अगर कन्वर्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर मैं डेट में कन्वर्ट करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैं फार्मूला टाइप करता हूँ इक्वल दबा करके डेट, यहाँ पर मैं जो है डेट को टैब की से इनेबल कर लेता हूँ। इसके बाद जो है ईयर पूछ रहा है तो ईयर हम लोग जो है ये वाला सेलेक्ट कर लेंगे, इसको हम ईयर में देना चाहते हैं। कॉमा लगाएंगे, महीना कौन सा देना चाहते हो आप, ये मैं बारहवां महीना दे देता हूँ। इसके बाद कॉमा लगाएंगे, दिन डे ये वाला हम दे देते हैं, दस तारीख है। इसके बाद जो है ब्रैकेट बंद करेंगे, इंटर दबाएंगे तो देखिए दस तारीख बारहवां महीना दो हज़ार बाईस यहाँ पर डेट में ये कन्वर्ट होकर के आ चुका है। तो इस तरीके से आप डेट फार्मूले का भी इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ से मैंने इन सभी फार्मूले के बारे में बता दिया है। इसी में जो है अगला बटन है लुकअप एंड रेफरेंस। इसमें भी काफ़ी सारे फार्मूले दिए गए हैं, जिसमें से मैंने दो फार्मूले यहाँ पर लिखे हुए हैं जिनको मैं आपको बताने वाला हूँ। पहले बात करते हैं लुकअप फार्मूले की। तो लुकअप फार्मूले को इस्तेमाल करने के लिए आप जो है यहाँ से भी इस्तेमाल कर सकते हो या फिर जो है आप इसको टाइप करके भी इस्तेमाल कर सकते हो। पहले जो है टाइप करके इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पर मैंने इक्वल बटन दबाया, एल डबल ओ जैसे मैं टाइप करता हूँ लुकअप ये आ जाएगा। इसको डबल क्लिक करके इनेबल कर लीजिए।
लुकअप वैल्यू में जो है आप जिसकी वैल्यू पता करना चाहते हैं उसको सेलेक्ट करिए। जैसे मैं सोनाली की पता करना चाहता हूँ, मैंने उसको सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद जो है हम लोग कॉमा लगाएंगे। कॉमा लगाने के बाद जो है लुकअप वेक्टर में जो है आपको पूरी लिस्ट देनी है कि इतनी लिस्ट में से हमको इसकी वैल्यू चाहिए। इसके बाद फिर से कॉमा लगाना है। रिजल्ट वेक्टर में आप सोनाली का क्या देखना चाहते हो, डिपार्टमेंट देखना चाहते हो या सैलरी। जैसे कि मैं सैलरी देखना चाहता हूँ तो मैं सैलरी को जो है सेलेक्ट कर लूँगा। सोनाली की सैलरी मुझे दिखाइए कितनी है, तो मैं इसको जो है क्लोज़ कर दूंगा। इसके बाद इंटर बटन दबाऊंगा तो देखिए सोनाली की जो है सैलरी यहाँ पर दिखा दिया है। यही काम जो है आप यहाँ से भी कर सकते हो। बस यहाँ पर आइए, इसके बाद जो है लुकअप पर क्लिक करिए। यहाँ पर इस तरीके से ऑप्शन आएगा, पहले वाले ऑप्शन को ही क्लिक रहने दीजिए, ओके कर दीजिए। अब जो है कुछ इस तरीके से एक पॉपअप आएगा। यहाँ पर जो है आपको लुकअप वैल्यू में जो है फिर से जिसकी वैल्यू चाहिए उसको सेलेक्ट कर लेना है। लुकअप वेक्टर में आपको फिर से वही जो है पूरी लिस्ट इस तरीके से सेलेक्ट करनी है। रिजल्ट वेक्टर में जो आप देखना चाहते हो वो देख लीजिए। यहाँ पर मैंने जो है फिर से जो है सैलरी डाल दी है, ओके करता हूँ तो देखिए सैलरी आ गई है। अगर मैं जो है ये लास्ट वाला जो है कैंसिल कर देता हूँ, इसकी जगह पर मैं जो है अगर डिपार्टमेंट में अगर सेलेक्ट कर लेता हूँ और मैं अगर जो है इसको इंटर बटन दबाता हूँ तो देखिए अब जो है डिपार्टमेंट आ गया है। सोनाली वर्कर है जिसकी सैलरी तो मैंने आपको बताई दी है। तो लुकअप यहाँ से आपको समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं मैच के बारे में। तो मैच को भी आप यहाँ से भी अप्लाई कर सकते हो और इस तरीके से टाइप करके भी अप्लाई कर सकते हो। मैं यहाँ पर जो है पहले टाइप कर देता हूँ। यहाँ पर मैं लिखता हूँ मैच, मैंने लिखा मैच और ये मैच का फार्मूला आ गया है। इसको जो है टैब बटन से इनेबल कर देते हैं। लुकअप वैल्यू में आप क्या पता किसका पता करना चाहते हो, तो मैं यहाँ पर डबल कोट में दीपक टाइप कर देता हूँ। दीपक का मुझे पता करना है। ये देखिए दीपक यहाँ पर है और मैं इसको डबल कोट बंद कर देता हूँ और इसके बाद जो है मैं यहाँ पर जो है कॉमा लगाता हूँ। लुकअप अरे में आपको जो है इस तरीके से टेबल को सेलेक्ट कर लेना है कि इसी में से दीपक का डेटा हमको दिखाइए कितने नंबर पे है। तो हमने जो है इसको सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद जो है कॉमा लगाएंगे। मैच के लिए आप जो है एग्जैक्ट मैच कराना चाहते हैं तो ज़ीरो यहाँ पर लगा दीजिए। मैं यहाँ पर ज़ीरो लगा देता हूँ और इसके बाद ब्रैकेट को बंद कर देता हूँ। बस यही फार्मूला आपको टाइप करना है मैच के लिए। इसके बाद इंटर टाइप मतलब इंटर बटन दबाओगे तो देखिए फोर नंबर पे दीपक है। आप यहाँ पर भी देख सकते हो एक दो तीन चार नंबर पे दीपक है और ये मैच भी हो चुका है। यहाँ पर भी अगर आप मैच कराना चाहते हो इस फार्मूले को यहाँ से इस्तेमाल करके तो यहाँ पर आइए, मैच पे क्लिक करिए, इस तरीके से आ जाएगा। लुकअप वैल्यू में आप जो है उसका नाम टाइप कर दीजिए, यहाँ पर मैंने ये दे दिया। और इसके बाद जो है लुकअप अरे में पूरी ये इस तरीके से सेलेक्ट कर दीजिए और इसके बाद जो है मैच के लिए यहाँ पर जो है ज़ीरो टाइप कर दीजिए और यहाँ पर जो है ओके कर दीजिए। तो देखोगे यहाँ पर वो नंबर आ गया है, चार नंबर पे दीपक है। इस तरीके से आप लुकअप और मैच यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हो। और भी इसके अंदर बहुत ही काम के फार्मूले हैं जिनको हम बारी बारी से आने वाली वीडियो में सीखेंगे। अब जो है मैथ एंड ट्रिग्नोमेट्री में जो फार्मूले दिए गए हैं इनमें से भी कुछ फार्मूलों की प्रैक्टिस कर लेते हैं। इनमें से जो है कुछ फार्मूले मैंने यहाँ पर टाइप करके रखे हैं, rand, rand between, round, power और भी बहुत सारे फार्मूले इसके अंदर हैं। तो सबसे पहले इनके बारे में बात करते हैं।
देखिए रैंड फार्मूले का इस्तेमाल करके आप ज़ीरो से लेकर के एक के बीच में किसी भी संख्या का यहाँ पर निर्माण कर सकते हैं, वो खुद ब खुद आ जाएगा। मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ equal R A N D rand bracket open bracket बंद, इसके बाद इंटर। तो आप देखोगे कि ये जो संख्या आई है वो ज़ीरो से ऊपर है और एक से कम है। अगर आप किस, इसको कितना भी बड़ा कर लोगे ये संख्या कभी भी एक से ऊपर जाएगी नहीं और ज़ीरो से नीचे भी नहीं जाएगी। एक संख्या दो बार हो सकती है, तीन बार हो जाएगी, लेकिन एक से ऊपर नहीं जाएगी, ना ही ज़ीरो से नीचे जाएगी। अब बात करते हैं रैंड बिटवीन फार्मूले की। तो रैंड बिटवीन फार्मूले को इस्तेमाल करने के लिए आपको इक्वल बटन दबाना है और यहाँ पर जो है आपको टाइप करना है रैंड बिटवीन। आप जैसे ही रैंड लिखोगे ये आ जाएगा, इस पर डबल क्लिक करके इसको इनेबल कर लीजिए। रैंड बिटवीन फार्मूले का इस्तेमाल करके आप दो संख्याओं के बीच की ढेर सारी संख्या यहाँ पर इंसर्ट करा सकते हैं। जैसे मैं सबसे छोटी संख्या मैं चाहता हूँ बीस रहे और कॉमा लगा करके मैं सौ, यानी कि बीस से लेकर के सौ के बीच में जितनी संख्या है वही सिर्फ आए, ना ही बीस के नीचे आए और ना ही सौ के ऊपर आए। तो मैं यहाँ पर ब्रैकेट को बंद करूँगा, इसके बाद इंटर। तो देखिए ऑटो जनरेटेड में कोई भी संख्या आ सकती है, एग्जैक्ट नंबर बिल्कुल भी नहीं आएगा। जितनी बार आप प्रयास करोगे अलग-अलग नंबर आएंगे। मैंने इसको इधर ड्रैग किया तो देखिए अलग-अलग नंबर इधर भी आ गए हैं और नीचे की साइड में आ गए हैं। पूरी सीट भर दोगे आप, नंबर जो है डबल डबल हो जाएंगे, जैसे पचास कई बार हो जाएगा, साठ कई बार हो जाएगा, लेकिन ये संख्या सौ के ऊपर भी नहीं जाएगी और ना ही ये संख्या जो है बीस के नीचे जाएगी। अब बात करते हैं राउंड फार्मूले की। तो अगर आपने कोई भी ऐसी संख्या लिखी है जैसे बीस पॉइंट ट्वेंटी वन इस तरीके से आपने लिखा है, यानी पॉइंट में वो संख्या जा रही है और आप इसको राउंड करना चाहते हो तब जा कर के राउंड फार्मूला काम करता है। तो यहाँ पर जो है हम इक्वल बटन दबाएंगे और राउंड टाइप करेंगे। ये देखिए मैं टाइप जो कर रहा हूँ उसको जो है आप उस फार्मूले को जो है यहाँ से भी आप इनेबल कर सकते हो। यहाँ पर जाइए, यहाँ पर भी आपको वो फार्मूला मिल जाएगा। जैसे मैं नीचे की साइड में आता हूँ, देखिए राउंड यहाँ पर भी मिल रहा है और रैंड बिटवीन और बिटवीन, ये देखिए रैंड रैंड बिटवीन भी यहाँ पर मिल रहा है। तो सेम यहाँ पर भी काम करेगा और टाइप कर भी काम कर सकते हो। इसके बाद जो है नंबर में आपको नंबर सेलेक्ट करना है जिसको आप राउंड करना चाहते हो। इसके बाद जो है आपको नंबर डिजिट में जो है आपको ज़ीरो टाइप करना है, ज़ीरो टाइप करिए। अगर ये संख्या जो है पचास के ऊपर रहती, यानी पॉइंट में पचास के ऊपर रहता, अभी क्या है बीस पॉइंट इक्कीस है, तो ये जो है कम करेगा, यानी बीस को ही राउंड कर देगा। अगर ये बीस पॉइंट पचहत्तर रहता, इकहत्तर रहता, इस तरीके से रहता तो इक्कीस ला देता। अभी अगर मैं इसको इंटर बटन दबाता हूँ तो देखिए ये क्या हुआ है, बीस ला दिया है। वहीं अगर मैं जो है यहाँ पर आकर के यहाँ पर जो है सेवेंटी कर देता हूँ और बाहर क्लिक करता हूँ, देखिए ये इक्कीस हो गया, ठीक है। तो अगर ये पॉइंट में जो है ऊपर रहेगा फिफ्टी के पॉइंट में, ठीक है, इधर नहीं, ये जो है पॉइंट वाला जो हिस्सा है वो फिफ्टी के ऊपर रहेगा, तो जो है इसके ये जो पहली वाली संख्या है इससे जो है बड़ी संख्या आ जाएगी। अगर ये नीचे रहेगा तो छोटी संख्या आ जाएगी। तो यहाँ से आपने राउंड वाला सिस्टम समझ लिया है।
अब बात करते हैं पावर की। तो पावर को इस्तेमाल करने के लिए मैं आपको यहाँ से भी एक इस्तेमाल करना बता देता हूँ। वैसे आप यहाँ से लिख करके इस्तेमाल करो या यहाँ से करो, दोनों सेम है। यहाँ पर आते हैं तो देखिए ये पावर हमको मिल गया है। पावर पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से बॉक्स आ रहा है। नंबर, वो नंबर डाल दीजिए। पहले तो कोई एक नंबर डालिए, जैसे दो के पावर चार होता है ना, तो हम लोग यहाँ पर चार लिखेंगे। चार के पावर कितना आप करना चाहते हो, दो। चार के पावर दो करोगे तो कितना होगा, चार चौके सोलह होगा। तो अगर आप इसको ओके करोगे तो ये देखिए सोलह आ जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से अगर आप जो है लिख करके टाइप करना चाहते हो तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ पावर। पावर मैंने यहाँ पर जो है पी ओ टाइप किया, नीचे आ गया फार्मूला, इस पर डबल क्लिक किया, ओके करेंगे। नंबर हम लोग लिखेंगे, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ फोर, कॉमा लगाएंगे, फोर के पावर फोर कर लेते हैं और इसके बाद जो है इसको ब्रैकेट बंद करते हैं और इंटर दबाते हैं। तो देखिए चार के पावर चार करने पे दो सौ छप्पन आता है, क्योंकि आप कैलकुलेट भी कर लीजिए, चार चौक को सोलह और सोलह सोलहिया दो सौ छप्पन। चार के पावर चार का मतलब कि चार को चार बार चार से गुणा करना। जैसे मैं यहाँ पर आता हूँ, यहाँ पर मैं जो है सबसे पहले टाइप करता हूँ equal four into four into four into four, यही ना चार के पावर चार। अब जो है उसको अगर इंटर बटन दबाओगे तो देखिए उतनी ही वैल्यू आ रही है। तो इस तरीके से आप पावर भी सीख गए होंगे। अब बात करते हैं मोर फंक्शन की। तो देखिए जो हमको यहाँ पर फार्मूले मिले हैं वो सभी के सभी इसके अंदर भी मिलते हैं। जैसे कि एवरेज देखिए यहाँ पर है, काउंट है, काउंट if है, ये सारे फार्मूले इसके अंदर भी मिलेंगे। जैसे देखिए मिन है, मैक्स है, तो ठीक है, तो वो चीज़ें हमने सीख ली है। लेकिन इसके अंदर और भी बहुत सारे काम के फार्मूले हैं जिनको हम लोग जो है जब फार्मूले सीखेंगे तो जितने भी फार्मूले काम के हैं जो आपको हमेशा काम आते हैं, ऑफिस में काम आते हैं, कहीं भी डेटा एंट्री के काम में काम आते हैं, उन सभी फार्मूले को मैं आपको जो है अपने चैनल पर बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट सिखाने वाला हूँ। मेन मेन फार्मूले जो कि आपको सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। वैसे ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो गया है, इसलिए इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। हमने फंक्शन लाइब्रेरी की पूरी कंप्लीट जानकारी आपको बता दी है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे डिफाइंड नेम और फार्मूला एडिटिंग और कैलकुलेशन के बारे में। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी है, तो ये वीडियो आप ज़रूर लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करिए। और चैनल पर अगर पहली बार हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं की हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।